हेलो, नमस्कार, kadians cooking में आपका स्वागत है। आज मैं कुछ ऐसे ज़रूरी kitchen ke tips आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ जो मेरे काफ़ी काम आते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपके भी काफ़ी काम आएगी। बढ़ते हैं सबसे पहले टिप की तरफ। दोस्तों, सर्दियों में आंवला बहुत ही अच्छा और अच्छी क्वालिटी का और खूब सारा मिल जाता है और बहुत कम दामों में, और ये एक ऐसा सीजनल फ्रूट है जो सर्दियों में ही मिलता है, तो इसका फ़ायदा आप खूब ले सकते हैं। वैसे तो हमें कच्चा आंवला खा लेना चाहिए, लेकिन अगर आप नहीं खा सकते हैं मेरी तरह, तो आप एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक आजमा सकते हैं। आप आंवले का जूस बना सकते हैं। आंवले का जूस भी थोड़ा सा कड़वा और खट्टा होता है, तो इसलिए अनार के साथ में आप इसे पीस करके फिर आप इसका जूस बना लें और यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी होता है जब आप अनार के साथ में आंवले का जूस बना करके पियेंगे। और साथ ही अगर आपको थोड़ा सा खटास महसूस हो तो आप इसमें थोड़ी सी चीनी भी ऐड कर सकते हैं। मैं बस इसी तरीके से बनाती हूँ। अनार ले लिए हैं मैंने दो, और यहाँ पर मैंने तीन मैंने आंवले लिए हैं और थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि मिक्सी आसानी से चल पड़े, और उसके बाद में फिर मैं इसे छान करके यूज़ करती हूँ। ये ट्रिक आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और ये जो आंवले का जूस और अनार का जो जूस है, इसमें आप गाजर, पालक वगैरह भी डाल सकते हैं, लेकिन ये सिंपल दो चीज़ें भी डाल करके आप इस जूस को तैयार कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है। और ये दोनों ही इंग्रेडिएंट्स, दोनों ही फ्रूट्स इतने ज़बरदस्त होते हैं हमारी हेल्थ के लिए। तो अगर आपको आयरन की कमी है, स्किन अगर डल हो गई है, बालों में अगर चमक नहीं है, तो आप ये जूस हर दूसरे दिन ज़रूर से पीजिएगा। आप यकीन मानिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आंवला वैसे भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बालों में तो चमक ये लाता है, बालों के लिए तो एक तरह से आप कह सकते हैं टॉनिक का काम करता है। हेयर लॉस का प्रॉब्लम है, बाल झड़ते हैं तो ये बहुत ही अच्छे से काम करता है। बालों में चमक लाता है, स्किन में ग्लो लाता है, हमारी आँखों के लिए भी बहुत ही अच्छा, आँखों की रोशनी को इम्प्रूव भी करता है। तो दोस्तों, अब सेकंड वाला जो टिप है, आंवले को किस तरीके से और हम यूज़ कर सकते हैं, तो ये मैं बना रही हूँ पुलिहोरा, यानी साउथ इंडियन स्टाइल का जो खट्टा राइस होता है, खट्टे चावल होते हैं, वो मैं बनाने वाली हूँ। अक्सर हम नींबू या इमली वगैरह से बनाते हैं, आप आंवले से भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। साउथ इंडियन तड़का मैंने तैयार कर लिया। अगर आपको साउथ इंडियन तड़का तैयार करना नहीं आता है तो मैंने upma की रेसिपी अपने चैनल पे डाल रखी है, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। बस जो बेसिक से चना की दाल, उड़द की दाल, मूंगफली, ज़ीरा और सरसों, ये सारी चीज़ें तेल में हमें तड़का में डाल देना है। और इसके बाद में मैं इसमें डायरेक्टली कच्चा आंवला को कद्दूकस करके डाल रही हूँ। इससे खटास भी हो जाएगी और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप यकीन मानिए, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप नींबू वाला पुलिहोरा खा रहे हैं या फिर आंवले वाला। तो ये देखिए, बहुत ही सिंपल है और बहुत ही आसान है।
तो अभी मैंने हल्दी और डाल दिया है थोड़ा सा नमक और फिर हम इसमें डाल देंगे उबले हुए चावल। और ये आप चाहे तो फ्रेश राइस भी ले सकते हैं या फिर अगर आपके पास लेफ़्ट ओवर है, बचा हुआ चावल है तो उससे भी आप ये रेसिपी को तैयार कर सकते हैं। बहुत ही इंस्टेंट और बहुत ही झटपट वाली रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी भी बनती है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर से कीजिएगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लग रही है, यूज़फुल लग रही है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आगे बहुत सारे टिप्स हैं जिस, जिनसे आप आंवले का यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा अपनी डाइट में कर सकते हैं, क्योंकि आंवला एक ऐसा एंटीऑक्सीडेंट्स का पावर हाउस है जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो ये देखिए, हो चुका है हमारा पुलिहोरा तैयार और ये खट्टे चावल बहुत ही टेस्टी लगते हैं और इसे आप झटपट ही बना सकते हैं। इसे आप ट्रैवलिंग में भी लेके जा सकते हैं और यकीन मानिए ख़राब भी नहीं होता है। मैं अक्सर ट्रैवलिंग में जाती हूँ तो लेमन राइस वगैरह ही साथ में कैरी करती हूँ, क्योंकि ये फटाफट भी बन जाता है, साथ ही साथ हेल्दी भी है और ख़राब भी नहीं होता है। अब है थर्ड वाली टिप। तो दोस्तों इसके लिए मैं बना रही हूँ मस्त वाली चटनी। मैंने ले लिया एक उबला हुआ आलू, इसमें मैंने डाल दिया धनिया, हरी मिर्चें, लहसुन, आप अदरक भी डाल सकते हैं, काला नमक और थोड़ा सा सफ़ेद नमक, थोड़ा सा ज़ीरा और इसमें हम डाल देंगे कच्चा आंवला और ये भी मैं चॉप करके डाल दूँगी ताकि मिक्सी में आसानी से पिस जाए और इसके सीड को हम हटा देंगे। तो ये भी बहुत ही टेस्टी चटपटी वाली चटनी बनती है। इस तरीके से अपनी डाइट में आंवले को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। तो ये मैंने अभी थोड़ा सा अदरक भी डाल दिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ दही ताकि ये और अच्छी खट्टी और चटपटी हमारी चटनी तैयार हो जाए। मिक्सी को चला लिया है और आलू इसमें हमने डाला था इसलिए थोड़ी सी गाढ़ी है, तो इस चटनी में मैं थोड़ी सी दही और ऐड कर रही हूँ। और जैसी भी आपको कंसिस्टेंसी चाहिए, थोड़ी सी गाढ़ी या पतली, उस हिसाब से आप इसे तैयार कर सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी वाली चटनी हो गई है झटपट तैयार। तो आप इस चटनी को भी ट्राई करिएगा, यकीन मानिए आपको बहुत अच्छी लगेगी, बहुत ही टेस्टी लगेगी। आप इसे अपने खाने के साथ में या स्नैक्स के साथ में आप इसे ट्राई कर सकते हैं और ये बहुत टेस्टी और चटपटी बनी है। अब जो फोर्थ वाला टिप है दोस्तों, आंवले को आप दाल उबालते समय भी डाल लीजिए। यकीन मानिए कलर थोड़ा सा डार्क ज़रूर आएगा लेकिन टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो मैं मिक्स दाल बना रही हूँ, इसमें मैंने हल्दी नमक डाल दिया है, थोड़ा सा घी डाल दिया है आधी चम्मच जितना, और इसके बाद मैं दो आंवले ले रही हूँ और इनको मैं चॉप करके दाल में ही उबलते समय डाल दूँगी। इसे और सीड्स को हटा देना है और इसे जो दाल बनेगी वो थोड़ी सी डार्क कलर की होगी क्योंकि आंवला डालने से दाल का कलर डार्क हो जाएगा। तो सीड्स को मैंने हटा दिए, दो आंवले मैंने चॉप करके डाल दिए हैं और बस फिर हम इसे उबाल लेंगे और जब दाल उबल जाएगी उसके बाद में हम इसका तड़का तैयार कर लेंगे। तो ये अभी आप देख सकते हैं दाल का कलर थोड़ा सा डार्क आ चुका है।
तो दाल को एक बारी मैंने विस्कर से विस्क कर लिया है, अच्छे से इसे फेंट लिया है और उसके बाद में मैं इसका तड़का तैयार कर रही हूँ। तो नॉर्मल तड़का प्याज टमाटर डाल करके मैं इसे तैयार कर रही हूँ। तो जैसे भी आप दाल का तड़का लगाते हैं उस तरीके से आप इसे तैयार कर सकते हैं। और दाल का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहें तो इसमें टमाटर डाल सकते हैं, लेकिन टमाटर थोड़े से कम ही डालिएगा क्योंकि दाल अच्छी खट्टी हो चुकी है आंवले डालने की वजह से। तो मैंने यहाँ पर एक छोटा सा टमाटर ऐड किया है और बाकी जो नॉर्मल बेसिक मसाले होते हैं वो मैंने इसमें डाल दिए हैं। तो मैंने तड़के में डाल दिया है हल्दी, नमक और थोड़ा सा धनिया और उसके बाद में जो दाल हमने उबाल करके रखी थी वो हम इसमें डाल देंगे। तो है ना कितनी टेस्टी वाली दाल। और इस तरीके से आप आंवले को यूज़ कर सकते हैं अपने डाइट में, अपने खाने में। तो आप दाल का कलर भी देख सकते हैं, थोड़ा सा ये डार्क है, लेकिन दाल का जो टेस्ट होगा वो बहुत ही अमेजिंग होगा। आप इस तरीके से एक बारी दाल ज़रूर से बनाइएगा। ये मेरे सिंपल से तरीके हैं जिस तरीके से मैं अपनी पूरी फैमिली को आंवले का भरपूर मात्रा में फ़ायदा दिला देती हूँ। अब टिप नंबर फाइव है, आंवले को अगर आप साल भर तक स्टोर करके रखना चाहते हैं तो इसके लिए आप बना सकते हैं इसका अचार यानी पिकल। और इसे मैंने एक छोटे से कंटेनर में डाल दिया है। कुकर में मैंने एक गिलास पानी डाला है और इस कंटेनर को मैंने कुकर में रख दिया है और कुकर को ढक करके फिर हम इसे सीटी लगवाएंगे। सिर्फ एक एक सीटी लगवाने के बाद में ये लगभग सेवेंटी परसेंट कुक हो जाते हैं। तो डायरेक्ट पानी में डाल करके उबालने से अच्छा है आप इस तरीके से अलग एक कंटेनर में डालें ताकि इसका जितना भी जो फ़ायदा है, विटामिन सी है, वो पानी में मिक्स होकर के वेस्ट ना हो। और ये देखिए इसके बाद में ये थोड़ा सा हार्ड रहता है क्योंकि हमने एक ही सीटी लगवाई है और इसी तरीके से ये रहना चाहिए। इसका अचार हमें बनाना है। अगर आप एक से ज़्यादा सीटी लगवा देंगे तो फिर ये एकदम मैशी हो जाएगा। और ये देखिए ये अच्छा सॉफ्ट भी है लेकिन थोड़ा सा हार्ड भी है। तो मसाला तैयार कर लेते हैं अचार के लिए। मैंने यहाँ पे लिया थोड़ा सा लौंग, थोड़ी सी मेथी के दाने और अब मैं ले रही हूँ सरसों के दाने और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी अजवाइन। और इन सब चीज़ों को हम पीस लेंगे थोड़ा सा दरदरा। और आंवले को मैंने अलग करके सीड से धूप में रख दिया था, दो घंटे तेज़ धूप लगा दीजिए। और इसके बाद में ये मसाला भी हो चुका है तैयार। तो ये अब हम इसे तड़का लगाएंगे। तो एक पैन में मैंने डाल दिया है थोड़ा सा सरसों का तेल, लगभग एक कप जितना। और जब तेल अच्छा गर्म हो जाए, इसमें से धुआं निकलने लगे, तो ये आप देख सकते हैं ये स्मोक होने लग गया है। इसमें मैं अभी डाल रही हूँ आंवला। और आंवले को पहले आप धूप में ज़रूर से लगा दीजिएगा, रख दीजिएगा, ताकि इसका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए, ताकि हमारा अचार साल भर तक ख़राब ना हो, आराम से टिक जाए। तो ये अभी मैंने डाल दिया है तेल में, ताकि जो बचा कुचा मॉइस्चर नमी है इसमें वो तेल में हम इसे फ्राई करके ख़त्म कर देंगे।
तो ये हाई हीट पे मैं इसे लगातार लगभग तीन चार मिनट के करीब इसे चला लूँगी, फ्राई कर लूँगी। तो ये अभी आप देख सकते हैं अच्छे से अभी फ्राई हो चुके हैं। तो इसमें अब हम मसाले डाल देंगे। मैंने यहाँ पर हल्दी डाला है, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर भी डाल दिया है, थोड़ा सा नमक, जो बेसिक मसाले हैं वो मैं अभी इसमें डाल रही हूँ। नमक स्वाद के अनुसार आप डाल लें, और वैसे भी अचार वगैरह में नमक थोड़ा सा ज़्यादा डलता है तो इस हिसाब से आप डाल लीजिएगा। और जो मसाले हमने दरदरे पीस करके रखे थे, खड़े मसाले, वो मैं इसमें अभी डाल रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस गैस का फ्लेम मैंने अभी बंद कर दिया है। एंड में मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा हींग। हींग का स्वाद अच्छा आता है जब आप एंड में डालते हैं, आखिरी में डालते हैं। और बस मिक्स कर लेंगे और इसे अब हम बिल्कुल ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो जब ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब आप इसे कांच की बरनी में डाल करके स्टोर करके रख सकते हैं। और ये वाला अचार साल भर तक ख़राब नहीं होता है। और ये देखिए, तो इस तरीके से आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं। मैंने अभी कम क्वांटिटी में आपको बना करके बताया। तो ये अभी अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो बस अब मैं इसे कांच की बॉटल में डाल करके रख रही हूँ। और हमें तेल इतना रखना है कि ये अचार के ऊपर तक आ जाए, ताकि अचार हमारा साल भर तक ख़राब ना हो। और इसे दिन में एक दो बारी ज़रूर से चम्मच इसमें चला लें ताकि मसाले अच्छे से इन पे कोट हो जाए और ये वाला अचार साल भर तक ख़राब नहीं होता है। बस तेल इस तरीके से बॉटल के ऊपर तक रहना चाहिए। अगर तेल कम हो तो गर्म करके ठंडा कर लें और वापस से आप इस बॉटल में डाल दें। अब जो सिक्स्थ वाला टिप है दोस्तों, वो है आंवले का बहुत ही ज़बरदस्त यूज़। छोले आप अक्सर बनाते होंगे, छोले में आप आंवले को डाल सकते हैं। इससे छोले का जो कलर है वो डार्क आएगा। अगर आप चाय पत्ती का पानी या पोटली बना करके छोले उबालते समय डालते हैं तो इस तरीके से आप आंवले को डाल करके छोले का कलर, चने का कलर ये देखिए डार्क कर सकते हैं। तो ये भी आप देख सकते हैं छोले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। और इसी तरीके से आंवले को निकालने की ज़रूरत नहीं है, इसी में ही आप इसे रहने दें। बस ऊपर से तड़का तैयार करें और छोलों में मिक्स कर लीजिए। और ये मैंने तड़का तैयार कर लिया है और छोले में मिक्स कर दिया है। बहुत ही आसान है। इस तरीके से आप आंवले का यूज़ कर सकते हैं खूब सारा, जो आपकी हेल्थ के लिए, आपकी स्किन के लिए, बालों के लिए, आँखों की अच्छी साइट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये देखिए छोले हो चुके हैं तैयार, बहुत ही टेस्टी बनते हैं, खटास भी आ जाती है और साथ ही साथ आंवले का जो पूरा हेल्थ बेनिफिट है वो भी आपको मिल जाएगा। अब जो सिक्स्थ वाला मेरा टिप है दोस्तों, इसमें आप यूज़ कर सकते हैं आंवले को काला नमक के साथ रॉ यानी कच्चा आप इसे खा सकते हैं। इससे भी बहुत ही टेस्टी आपको आंवला लगेगा, ज़्यादा कड़वापन या खटास आपको फील नहीं होगी। तो इस तरीके से आप डेली एक आंवला ज़रूर से खाइएगा, आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। अब अगर आप आंवले को लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर करके रखना चाहते हैं, अपने दाल में, छोलों में या बहुत सारी रेसिपीज़ में, चटनी वगैरह में डालना है, तो आप इस तरीके से चॉप करके रख सकते हैं।
एट्थ टिप,
कच्चा आंवला है, मैंने उबाला नहीं है, कच्चे आंवले को मैंने चॉप कर लिया है। छोटे या बड़े जैसे भी टुकड़ों में आपको चाहिए उस तरीके से आप चॉप कर लें और ज़िप लॉक बैग में डाल करके आप इसे फ्रीज़र में स्टोर करके रख लें। फ्रीज़र फ्रीज़र में यानी फ्रिज के ऊपर वाले हिस्से में जब हम इसे स्टोर करके रखते हैं तो ये साल भर तक आराम से फ्रेश रहते हैं और ख़राब नहीं होते हैं। इस तरह के ज़िप लॉक बैग अगर आपके पास नहीं है तो नमकीन के या चाय पत्ती के साथ जो ज़िप लॉक बैग आते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। उनको अच्छे से वॉश कर लीजिए और फिर आप यूज़ कर लीजिए। ये आंवला मेरा लास्ट ईयर का बचा हुआ था तो मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरीके से आपको यूज़ करना है। एक बोल में थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा और फिर आप इस आंवले को रख दीजिए, ये बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा, जो आइस थी वो मेल्ट हो जाएगी। अब जो अगला टिप है दोस्तों, आप कद्दूकस करके भी आंवले को धूप में सुखा सकते हैं और इसको आप एयर टाइट डब्बे में डाल करके रूम टेम्परेचर पे, यानी जहाँ पे आप किचन के डब्बे रखते हैं वहाँ पर आप इसे रख सकते हैं। आंवला ख़राब भी नहीं होता है और इसको आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं वो मैं आपको आगे बताऊँगी। और इस तरीके से आंवला आप साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं और इसमें बिल्कुल भी स्मेल नहीं आती है। और आप इस ड्राई आंवला को अपने मुखवास में मिक्स करके रख सकते हैं, तो इससे मुखवास का टेस्ट थोड़ा सा खटास भी आ जाएगी, अच्छा टेस्ट भी हो जाएगा और साथ ही साथ आंवला डाइजेस्ट करने में भी बहुत ही फ़ायदेमंद है।
खाने को
इसमें खूब सारा फाइबर होता है, तो इस तरीके से भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लग रही होगी। अच्छी लग रही है, यूज़फुल लग रही है तो आप इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, ताकि ये कुछ यूज़फुल टिप्स उनके भी काम आ सकें। तो ये देखिए, इस तरीके से आप इसे मुखवास में डाल करके यूज़ कर सकते हैं और इस ड्राई आंवला को आप दाल में, छोलों में, चने में, किसी में भी आप इसको डाल करके यूज़ भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आंवले को आप और भी अलग-अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। कैंडीज़ बना सकते हैं आप, इनका मुरब्बा बना सकते हैं। आपके अपने बहुत सारे तरीके होंगे तो वो भी आप मेरे साथ में शेयर कर सकते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में, ताकि हम एक दूसरे की हेल्प कर सकें। तो मैंने अपना तरीका आप लोगों के साथ में शेयर करा है। फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छी लगी है या यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप अपने लाइक के ज़रिए मुझे मोटिवेट करते हैं। आपके लाइक करने से आपका कुछ नहीं होता है, मुझे प्रोत्साहन यानी मोटिवेशन मिलता है, ताकि मैं अच्छी अच्छी वीडियोस आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लेकर के आती रहूँ। इस यूज़फुल वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर कीजिएगा, ताकि ये कुछ टिप्स उनके भी काम आ सके। आज की वीडियो में आपको सबसे अच्छा और बेस्ट वाला टिप कौन सा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस यूज़फुल वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे की आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। Thank you for watching.